Hello friends, golden India GK classes में मैं प्रवीण कुमार आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं Rajasthan सीएचओ एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। इस वीडियो में हमने rajasthan gk और करंट अफेयर के साथ साथ india_gk भी इंक्लूड किया है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबा दें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन है, 14 जून 2020 को मनाए गए विश्व रक्तदान दिवस की थीम क्या थी? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा save blood and saves life. जी हाँ दोस्तों, 14 जून 2000 को मनाए गए विश्व रक्तदान दिवस की थीम थी save blood and saves life. Next question देखिए, देश के किस राज्य में भारत का पहला हेलमेट बैंक शुरू किया गया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा मध्य प्रदेश। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश राज्य में भारत का पहला हेलमेट बैंक शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो ने अंतरिक्ष यात्रियों की प्रशिक्षण हेतु मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र की स्थापना कहाँ करने की घोषणा की है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा कर्नाटक। जी हाँ दोस्तों, इसरो ने अंतरिक्ष यात्रियों की प्रशिक्षण हेतु मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र की स्थापना कर्नाटक में करने की घोषणा की है। और इसरो की फुल फॉर्म होगी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन और यह एक नेशनल स्पेस एजेंसी है और इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 20 जून 2020 को प्रधानमंत्री द्वारा गरीब कल्याण रोजगार योजना की शुरुआत कहाँ से की गई? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा बिहार। जी हाँ दोस्तों, 20 जून 2020 को प्रधानमंत्री द्वारा गरीब कल्याण रोजगार योजना की शुरुआत बिहार से की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री द्वारा स्वास्थ्य के क्षेत्र में किस मिशन की शुरुआत की गई? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा नेशनल डिजिटल स्वास्थ्य मिशन। जी हाँ दोस्तों, चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री द्वारा स्वास्थ्य के क्षेत्र में नेशनल डिजिटल स्वास्थ्य मिशन की शुरुआत की गई। और राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन के तहत प्रत्येक भारतीय को एक हेल्थ आईडी कार्ड दिया जाएगा जो हेल्थ अकाउंट के रूप में काम करेगा, जिसमें व्यक्ति की पिछली चिकित्सा स्थितियों, उपचार और निदान के बारे में भी जानकारी शामिल होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 की सूची में भारत का सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा इंदौर। जी हाँ दोस्तों, स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 की सूची में भारत का सबसे स्वच्छ शहर है इंदौर और यह लगातार चौथी बार इस सूची में प्रथम स्थान पर रहा है। और Rajasthan के तीन शहरों ने भी इस बार टॉप 50 में अपनी जगह बनाई है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में जयपुर चौवालीसवीं रैंक से अट्ठाईसवें पायदान पर, जोधपुर दो सौ छियालीसवें स्थान से उनतीसवें पायदान पर और कोटा तीन सौ दोवें स्थान से चौवालीसवें पायदान पर आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अफ्रीका महाद्वीप का वह अंतिम देश जिसे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अगस्त 2020 में पोलियो मुक्त घोषित कर दिया। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा नाइजीरिया। जी हाँ दोस्तों, नाइजीरिया देश को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अगस्त 2020 में पोलियो मुक्त घोषित कर दिया। और विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO के अनुसार अफ्रीका के अंतिम देश नाइजीरिया के पोलियो मुक्त देश घोषित होने के बाद 25 अगस्त 2020 को पूरा अफ्रीका महाद्वीप वाइल्ड पोलियो से मुक्त हो गया। अफ्रीकी देश नाइजीरिया में ही पोलियो वायरस बचा था। और 27 मार्च 2014 को WHO द्वारा भारत पोलियो मुक्त घोषित कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगस्त 2020 में पश्चिम एशिया के किस देश में सबसे बड़े प्राकृतिक गैस भंडार की खोज की गई? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा तुर्की। जी हाँ दोस्तों, अगस्त 2020 में पश्चिम एशिया के तुर्की देश में सबसे बड़े प्राकृतिक गैस भंडार की खोज की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के राज्य सरकार ने महिला सुरक्षा हेतु आवाज नामक विशेष अभियान की शुरुआत की? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा Rajasthan. जी हाँ दोस्तों, Rajasthan राज्य की राज्य सरकार ने महिला सुरक्षा हेतु आवाज नामक विशेष अभियान की शुरुआत की। और इसका एम क्या है? महिलाओं और बालिकाओं को अपने अधिकारों और कानूनों के प्रति सजग किया जाएगा तथा युवाओं में महिला सुरक्षा और सम्मान की भावना जागृत किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोविंद सिंह डोटासरा को प्रदेश कांग्रेस कमेटी का नया अध्यक्ष कब बनाया गया? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा उनतीस जुलाई 2020। जी हाँ दोस्तों, गोविंद सिंह डोटासरा को प्रदेश कांग्रेस कमेटी का नया अध्यक्ष उनतीस जुलाई 2020 को बनाया गया था। और गोविंद सिंह डोटासरा सीकर के लक्ष्मणगढ़ से विधायक हैं। इनको उनतीसवें कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। ये वर्तमान में राज्य शिक्षा मंत्री के पद पर भी कार्यरत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सितंबर 2020 को शुरू हुई आईपीएल के तेरहवें संस्करण में Rajasthan के कितने खिलाड़ी शामिल हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा आठ। जी हाँ दोस्तों, उन्नीस सितंबर 2020 को शुरू हुए आईपीएल के तेरहवें संस्करण में Rajasthan के आठ खिलाड़ी शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा Rajasthan. जी हाँ दोस्तों, अपने Rajasthan राज्य में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा। दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम अहमदाबाद शहर के मोटेरा इलाके में तैयार हुआ है। इसका नाम सरदार पटेल गुजरात स्टेडियम रखा गया है। एक लाख दस हजार दर्शकों की क्षमता वाला यह स्टेडियम ऑस्ट्रेलिया के मेलबोर्न क्रिकेट ग्राउंड से भी बड़ा है। यह पूरा स्टेडियम तिरसठ एकड़ जमीन पर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan राज्य के राजकीय वृक्ष खेजड़ी का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसका आंसर होगा प्रोसेपिस सिनेरेरिया। जी हाँ दोस्तों, Rajasthan राज्य के राजकीय वृक्ष खेजड़ी का वैज्ञानिक नाम है प्रोसेपिस सिनेरेरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताम्र नगरी के नाम से Rajasthan की कौन सी जगह विख्यात है? तो इसका आंसर होगा खेतड़ी, जो कि झुंझुनू जिले में स्थित है। जी हाँ दोस्तों, ताम्र नगरी के नाम से Rajasthan की खेतड़ी विख्यात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan विधानसभा में सरकारी मुख्य सचेतक कौन है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा महेश जोशी। जी हाँ दोस्तों, Rajasthan विधानसभा में सरकारी मुख्य सचेतक है महेश जोशी। दोस्तों यहाँ पे मिस प्रिंटिंग है थोड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Rajasthan में किस वर्ष राज्य पंचायती राज अधिनियम लागू किया गया? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा उन्नीस सौ तिरपन। जी हाँ दोस्तों, Rajasthan में उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पंचायती राज अधिनियम लागू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार Rajasthan का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा जयपुर। जी हाँ दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार Rajasthan का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है जयपुर और सबसे कम जनसंख्या वाला जिला है जैसलमेर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंसर मरीजों के लिए बोन मेरो ट्रांसप्लांटेशन की सेवा शुरू करने वाला राज्य का पहला अस्पताल कौन सा बना है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा एसएमएस जयपुर। कैंसर मरीजों के लिए बोन मेरो ट्रांसप्लांटेशन की सेवा शुरू करने वाला राज्य का पहला अस्पताल बना है एसएमएस जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में डीआरडीओ के चेयरमैन कौन है? तो इसका आंसर होगा डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। जी हाँ दोस्तों, वर्तमान में डीआरडीओ के चेयरमैन है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी और डीआरडीओ की फुल फॉर्म होगी defence research and development organisation और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एनीमिया मुक्त भारत अभियान में शीर्ष स्थान पर कौन सा राज्य रहा है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा हरियाणा। जी हाँ दोस्तों, एनीमिया मुक्त भारत अभियान में शीर्ष स्थान पर हरियाणा राज्य रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो ने 7 नवंबर 2020 को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन केंद्र से किस सैटेलाइट की लॉन्चिंग की है? तो इसका आंसर होगा अर्थ ऑब्जेक्टिव सैटेलाइट फर्स्ट, जिसको शॉर्ट फॉर्म में ई ओ एस फर्स्ट के नाम से भी जानते हैं। इसरो ने 7 नवंबर 2020 को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन केंद्र से अर्थ ऑब्जेक्टिव सैटेलाइट फर्स्ट की लॉन्चिंग की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का पहला रोगाणु प्रतिरोधी हब कहाँ शुरू किया गया? तो इसका आंसर होगा कोलकाता। जहाँ दोस्तों, भारत का पहला रोगाणु प्रतिरोधी हब कोलकाता में स्थापित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला डायनासोर पार्क कहाँ खोला गया है? तो इसका आंसर होगा गुजरात। जी हाँ दोस्तों, देश का पहला डायनासोर पार्क गुजरात राज्य में खोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश की पहली समुद्री विमान सेवा सी प्लेन किस राज्य में शुरू की गई है? तो इसका आंसर होगा गुजरात। गुजरात राज्य में देश की पहली समुद्री विमान सेवा सी प्लेन शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में देश की पहली मोबाइल लैब का उद्घाटन किसने किया है? तो इसका आंसर होगा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह हैं। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में देश की पहली मोबाइल लैब का उद्घाटन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने विश्व की पहली बायोनिक यानी कि लैब में तैयार आंख तैयार की है? तो इसका आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। जी हाँ दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया ने विश्व की पहली बायोनिक आंख तैयार की है और ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा, ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा है डॉलर और ऑस्ट्रेलिया के वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Rajasthan के औद्योगिक नगरी कौन से जिले को कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा कोटा। Rajasthan की औद्योगिक नगरी कोटा जिले को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयपुर में मेट्रो रेल परिचालन का शुभारंभ कब हुआ? तो इसका आंसर होगा 3 जून 2015। जी हाँ दोस्तों, जयपुर में मेट्रो रेल परिचालन का शुभारंभ 3 जून 2015 को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक राज्यसभा व लोकसभा की सीट किस राज्य में है? तो इसका आंसर होगा उत्तर प्रदेश। जी हाँ दोस्तों, सर्वाधिक राज्यसभा व लोकसभा की सीटें उत्तर प्रदेश राज्य में है और राज्यसभा की सीटें हैं उत्तर प्रदेश में 31 और लोकसभा की सीटें हैं उत्तर प्रदेश में 80। और Rajasthan में राज्यसभा की सीटें हैं 10 और लोकसभा की कुल सीटें हैं 25 और विधानसभा की सीटें हैं 200। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan की सर्वाधिक ऊंची चोटी कौन सी है? तो इसका आंसर होगा गुरु शिखर। जी हाँ दोस्तों, Rajasthan की सबसे ऊंची पर्वतीय चोटी है गुरु शिखर, जो कि Rajasthan के अरबुड़ा पहाड़ों में एक चोटी है जो अरावली पर्वतमाला का उच्चतम बिंदु है। यह चोटी 1722 मीटर या 5676 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व सोराइसिस दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर होगा उनतीस अक्टूबर। जी हाँ दोस्तों, विश्व सोराइसिस दिवस उनतीस अक्टूबर को मनाया जाता है और इसकी 2020 की थीम क्या है? इन्फॉर्म्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया की पहली महिला जिसने समुद्र की सबसे गहरी सतह है चैलेंजर्स डीप तक पहुंचने का रिकॉर्ड बनाया है, तो इसका आंसर होगा डॉक्टर कैथी सुलिवान। जी हाँ दोस्तों, डॉक्टर कैथी सुलिवान दुनिया की पहली महिला है जिसने समुद्र की सबसे गहरी सतह चैलेंजर्स डीप तक पहुंचने का रिकॉर्ड बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्टूबर 2020 में फिट इंडिया को बढ़ावा देने के लिए 200 किलोमीटर मैराथन को हरी झंडी किसने दिखाई? तो इसका आंसर होगा किरण रिजिजू। जी हाँ दोस्तों, अक्टूबर 2020 में फिट इंडिया को बढ़ावा देने के लिए 200 किलोमीटर मैराथन को हरी झंडी किरण रिजिजू ने दिखाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने भारत को अपने एफ एटीन नौसैनिक जेट देने की घोषणा की है? तो इसका आंसर होगा अमेरिका। जी हाँ दोस्तों, अमेरिका ने भारत को एफ एटीन नौसैनिक जेट देने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धन्वंतरी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो इसका आंसर होगा चिकित्सा। जी हाँ दोस्तों, धन्वंतरी पुरस्कार चिकित्सा के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार की शुरुआत किस देश ने की थी? तो इसका आंसर होगा स्वीडन। जी हाँ दोस्तों, नोबेल पुरस्कार की शुरुआत स्वीडन ने की थी और किसके आदमी की थी? अल्फ्रेड नोबेल के आदमी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला ई कचरा क्लिनिक कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो इसका आंसर होगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में देश का पहला ई कचरा क्लिनिक स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला 100% सौर ऊर्जा से संचालित हवाई अड्डा कौन सा है? तो इसका आंसर होगा पुदुचेरी का हवाई अड्डा। जी हाँ दोस्तों, भारत का पहला 100% सौर ऊर्जा से संचालित हवाई अड्डा है पुदुचेरी का हवाई अड्डा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप 2020 पहली बार जीता है? तो इसका आंसर होगा बांग्लादेश। जी हाँ दोस्तों, बांग्लादेश ने अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप 2020 पहली बार जीता है और इसका उपविजेता रहा है भारत और मैन ऑफ the series रहे हैं भारत के यशस्वी जायसवाल और अफ्रीका में आयोजित हुआ है 17 जनवरी से 9 फरवरी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2019 का आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप किसने जीता था? तो इसका आंसर होगा इंग्लैंड। इंग्लैंड ने आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 जीता था और उपविजेता रहा था न्यूजीलैंड और इसके मैन ऑफ the series रहे थे केन विलियमसन जो कि न्यूजीलैंड के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन महिला क्रिकेटर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में शतक बनाने वाली पहली महिला खिलाड़ी बनी है? तो इसका आंसर होगा हेदर नाइट। जी हाँ दोस्तों, हेदर नाइट एक महिला क्रिकेटर है जो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में तीनों फॉर्मेट में शतक बनाने वाली पहली महिला खिलाड़ी बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल में सबसे ज़्यादा 200 मैच खेलने वाले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो इसका आंसर होगा महेंद्र सिंह धोनी। महेंद्र सिंह धोनी आईपीएल में सबसे ज़्यादा 200 मैच खेलने वाले भारतीय खिलाड़ी बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में देश की पहली इंटरसिटी इलेक्ट्रॉनिक बस शुरू की गई है? तो इसका आंसर होगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में देश की पहली इंटरसिटी इलेक्ट्रॉनिक बस शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 500 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो इसका आंसर होगा किरोन पोलार्ड जो कि वेस्ट इंडीज के हैं। हाल ही में 500 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं किरोन पोलार्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज़्यादा 9000 रन बनाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज कौन बने हैं? तो इसका आंसर होगा Virat Kohli. Virat Kohli T twenty cricket में सबसे ज़्यादा 9000 रन बनाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2020 में अलवर जिले के निवासी जितेंद्र कुमार को किस संस्थान के वैज्ञानिक के तौर पर नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर होगा इसरो। और इसरो की फुल फॉर्म होगी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन और इसकी स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में और इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों को फ्री इंटरनेट देने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो इसका आंसर होगा केरल। जहाँ दोस्तों, केरल गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों को फ्री इंटरनेट सुविधा उपलब्ध करवाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट सभी नागरिकों का मौलिक अधिकार है, यह घोषणा करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो इसका आंसर होगा केरल। इंटरनेट सभी नागरिकों का मौलिक अधिकार है, यह घोषणा करने वाला देश का पहला राज्य है केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राफेल विमान उड़ाने वाले पहले भारतीय पायलट कौन है? तो इसका आंसर होगा हिलाल अहमद। हिलाल अहमद राफेल विमान उड़ाने वाले पहले भारतीय पायलट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राफेल विमान उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला पायलट कौन है? तो इसका आंसर होगा शिवांगी सिंह। शिवांगी सिंह राफेल विमान उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला पायलट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Rajasthan में राष्ट्रीय कृमि मुक्ति सप्ताह कार्यक्रम कब से कब तक चलाया गया है? तो इसका आंसर होगा 5 से 11 अक्टूबर 2020। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में Rajasthan में राष्ट्रीय कृमि मुक्ति सप्ताह 5 से 11 अक्टूबर 2020 तक चलाया गया है और इस कार्यक्रम के तहत उन्नीस साल तक के सभी बच्चों व किशोर किशोरियों को एल्बेंडाजोल नामक दवाई खिलाई गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan के किस शहर में नो मास्क नो सर्विस अभियान की शुरुआत की है? तो इसका आंसर होगा जोधपुर। Rajasthan के जोधपुर शहर में नो मास्क नो सर्विस अभियान की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने 3 अक्टूबर 2020 को किस मिसाइल के नए संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो इसका आंसर होगा शौर्य। जी हाँ दोस्तों, भारत ने 3 अक्टूबर 2020 को शौर्य मिसाइल के नए संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किन तीन चिकित्सकों को चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? तो इसका आंसर होगा हार्वे जे ऑल्टर और माइकल हॉफ्टन और चार्ल्स एम राइस। जहां दोस्तों, इन तीनों को हाल ही में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पूरी तरह डिजिटल हाईटेक क्लासरूम शुरू करने वाला देश का पहला राज्य, तो इसका आंसर होगा केरल। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में पूरी तरह डिजिटल हाईटेक क्लासरूम शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Rajasthan में ऑनलाइन लेबर एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज कार्यक्रम की शुरुआत कब की गई? तो इसका आंसर होगा 16 मई 2020। Rajasthan में ऑनलाइन लेबर एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज कार्यक्रम की शुरुआत 16 मई 2020 को की गई। इसके अंतर्गत अन्य राज्यों से लौट रहे राजस्थानी श्रमिकों के लिए स्वरोजगार हेतु इस कार्यक्रम को शुरू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan की पहली शिशु कैथ लैब कहाँ विकसित की गई है? तो इसका आंसर होगा जोधपुर। Rajasthan की पहली शिशु कैथ लैब जोधपुर में विकसित की गई है और यह देश की तीसरी शिशु कैथ लैब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान में Rajasthan का कौन सा जिला देश भर में प्रथम स्थान पर रहा है? तो इसका आंसर होगा नागौर। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान में Rajasthan का नागौर जिला देश में प्रथम स्थान पर रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan के चिकित्सा एवं स्वास्थ्य मंत्री ने राज्य के दूसरे प्लाज्मा बैंक का शुभारंभ कब किया है? तो इसका आंसर होगा 1 अगस्त 2020। जी हाँ दोस्तों, 1 अगस्त 2020 को Rajasthan के चिकित्सा एवं स्वास्थ्य मंत्री ने राज्य के दूसरे प्लाज्मा बैंक का शुभारंभ किया है। और कहाँ पे किया है? कोटा में। और Rajasthan के पहले प्लाज्मा बैंक का शुभारंभ कहाँ पे किया गया था? जयपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में नेशनल मेडिकल कमीशन के चेयरमैन कौन है? तो इसका आंसर होगा डॉक्टर सुरेश चंद्र शर्मा। जी हाँ दोस्तों, वर्तमान में नेशनल मेडिकल कमीशन के चेयरमैन है डॉक्टर सुरेश चंद्र शर्मा और वो Rajasthan के निवासी हैं। उनको कब नियुक्त किया गया था? जनवरी 2020 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 10 जुलाई 2020 को इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की ओर से कोरोना काल में उत्कृष्ट कार्य हेतु चुने गए सत्तासी चिकित्सकों की सूची में Rajasthan से किसे चुना गया? तो इसका आंसर होगा डॉक्टर रोमिल सिंह। 10 जुलाई 2020 को इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की ओर से कोरोना काल में उत्कृष्ट कार्य हेतु चुने गए सत्तासी चिकित्सकों में Rajasthan के किस डॉक्टर को चुना गया है? डॉक्टर रोमिल सिंह है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan के किस लोक नृत्य को यूनेस्को द्वारा विरासत की सूची में शामिल किया गया है? तो इसका आंसर होगा घूमर। Rajasthan के घूमर लोक नृत्य को यूनेस्को द्वारा विरासत की सूची में शामिल किया गया है।